दोस्तों, यदि आप Spice Money के रिटेलर हैं, Spice Money के माध्यम से आप पैसे का विड्रॉल करते हैं AEPS के माध्यम से, तो ये वीडियो अपडेट आपके काम का है। क्योंकि आपने देखा होगा कि 1 जनवरी 2024 से जब भी आप कस्टमर का पैसा AEPS के माध्यम से विड्रॉल कर रहे हैं तो आपको ये एक समस्या लग रही है कि अब आपको हर बार अंगूठा लगाना पड़ेगा। बहुत सारे लोग तो ये मैसेज को समझ ही नहीं पा रहे कि उनको करना क्या है, तो इसलिए आप ये वीडियो पूरा सुनिएगा। और यहाँ पर मैं NPCI National Payment Corporation of India की गाइडलाइन दिसंबर 2023 में ही बता चुका हूँ, लेकिन मैंने अपने अनुभव में पाया है कि जब हम लोग वीडियो बनाते हैं तो कई बार जब आपको उसका नोटिफिकेशन जाता भी है तो आप वो वीडियो नहीं देखते, क्योंकि आपको समझ नहीं आता कि वो वीडियो अपडेट आपके काम का है कि नहीं। क्योंकि मैंने उसमें कंपनी का नाम नहीं लिखा था, मैंने उस पर NPCI guideline लिखा था। तो जो नए रिटेलर हैं, जो लोग ये भी नहीं जानते कि AEPS को रेगुलेट जो है वो NPCI करती है, तो वो लोग उस अपडेट को नहीं देख पाते। इसलिए अब ये अपडेट मैं हर कंपनी के हिसाब से बना रहा हूँ। तो यदि आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब है कि जब आप आधार कार्ड से पैसा विड्रॉल कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम जा रही है, और प्रॉब्लम क्यों जा रही है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि AEPS बिजनेस में बहुत सारे फ्रॉड होते जा रहे हैं, कंपनियों को लगातार पेनाल्टी लगती है, इसलिए कंपनियां आईडी बनाने की, आईडी की केवाईसी करने और बंद आईडियों को पुनः चालू करने की जो प्रक्रिया है उसको टफ करते जा रहे हैं। ये जो हालांकि अपडेट है ये कंपनियों की तरफ से नहीं है, सभी कंपनी को ये लागू तो करना है, लेकिन इसको NPCI के माध्यम से, दिशा निर्देश के माध्यम से लागू किया जा रहा है। NPCI ने कुछ अपडेट यहाँ पर दिए हैं, कुछ गाइडलाइन यहाँ पर दी हैं जिनको कंपनियां फॉलो कर रही हैं। इनमें सबसे पहला तो अब जो रूल है जिससे आपको अभी परेशानी हो रही है वो ये है कि हर कैश विड्रॉल ट्रांजैक्शन पर हमारे रिटेलर भाई का भी अंगूठा लगेगा। किसी किसी कंपनी में एजेंट का फिंगर या रिटेलर भाई का फिंगर पहले लग रहा है, किसी में बाद में लग रहा है ग्राहक के, लेकिन ये है कि हर कैश विड्रॉल ट्रांजैक्शन में हमारे रिटेलर भाई को अंगूठा लगाना पड़ेगा। मिनी स्टेटमेंट यदि आपका बैंक सपोर्ट करता है, बैलेंस इंक्वायरी अगर आपका बैंक सपोर्ट कर रहा है, तो वहाँ पर केवल ग्राहकों का ही अंगूठा लगेगा, वहाँ पर हमारे रिटेलर भाई का अंगूठा नहीं लगेगा। जब आप विड्रॉल करेंगे तभी आपका ये अंगूठा लगेगा। दूसरा अपडेट NPCI की तरफ से कि अभी हम जो 10, 20, 30 रुपए के मल्टीप्लाई में पैसा निकाल सकते थे, 1010, 1020, 2010, 2020, अब आप ये नहीं निकाल पाएंगे। आप मिनिमम 100 रुपये और उसके बाद पचास रुपये के मल्टीप्लिकेशन में ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जैसे सौ रुपये, फिर डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, एक हज़ार पचास, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पचास, इस प्रकार के ही आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये मुख्य अपडेट यहाँ पर NPCI की तरफ से हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे हमारे रिटेलर भाई ऐसे हैं जिनका काउंटर बहुत अच्छा चलता है, उनके पास ऑनलाइन के दूसरे काम भी हैं, वो ऑनलाइन फॉर्म भी भरते हैं, रिचार्ज भी करते हैं, फ़ोटोकॉपी भी करते हैं, अपनी दुकान पे कोई लड़का या कर्मचारी रखें जो उनकी आईडी से विड्रॉल करता रह रहा था। अब उनको ये परेशानी जा रही है कि हर बार अब उनको अंगूठा लगाना पड़ रहा है। और ग्राहकों के साथ समस्या क्या जा रही है कि अगर ग्राहक का अंगूठा मैच नहीं खा रहा, ठंड में ये परेशानी बढ़ जाती है, तो अगर तीन बार भी उनको देखा जाए अगर ग्राहक का अंगूठा नहीं मैच खा रहा तो हमारे एजेंट को भी तीन बार फिंगर लगाना पड़ रहा है। इसमें ये थोड़ी सी असुविधा हो रही है। अब बहुत सारे नेगेटिव कमेंट हमको मिले कि सर हम तो आईडी बंद कर देंगे। देखिए, अगर आपको काम करना है तो NPCI के रूल को फॉलो करना पड़ेगा, नहीं करना है तो कोई बात नहीं। दूसरा है कि यदि आप चाहें तो आप अपने आप एजेंट के नाम पे आईडी बनवा सकते हैं, लेकिन उसमें समस्या ये है कि अब जो मूव टू बैंक का पैसा भी जाएगा तो फिर वो एजेंट के खाते में जाएगा और एजेंट के नाम की आईडी रहेगी तो हो सकता है फिर वो आपकी दुकान में भी काम ना करे, क्योंकि उसको लगेगा कि यार सब कुछ मेरा है, मुझे करना है, तो मैं सेपरेट अपनी दुकान खोल लूँ। ऐसी बहुत सारी समस्याएं आपके सामने आ सकती हैं। तो बहरहाल अभी हमको ये जो अपडेट देना था कि आपको ये क्यों स्क्रीन पे इस टाइप के मैसेज आ रहे हैं, क्यों आपको अंगूठा लगना लगाना पड़ रहा है एजेंट का भी, तो ये NPCI की अपडेट है और इसी के तहत हमको आगे आपके साथ काम करना पड़ेगा। और इसको आप एक अपॉर्चुनिटी भी मान के चलिए। आपको अभी इसमें समय ज़्यादा लग रहा है कि बार बार अंगूठा लगाना पड़ रहा, लेकिन इससे कहने के आपका बिजनेस बढ़ेगा। मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ, आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ चार जनवरी को, तो हमारे ट्रांजैक्शन बहुत कम हुए हैं, उसमें से बहुत सारे रिटेलरों के आइडिया में काम नहीं हो पा रहा। अब किन रिटेलरों की आइडियो में काम नहीं हो रहा है? जो 18 साल से कम के थे तो उनने अपने मम्मी पापा भाई बहन के नाम से आईडी बनवा ली, एक बार अंगूठा लगवाया और काम करते रह रहे थे। अब ऐसे रिटेलर जब कम होंगे, आपकी दुकान के आसपास भी ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनने आपकी दुकान की देखा सीखी इस टाइप के काम चालू कर दिए, आपका मार्केट ख़राब किया। अब जब ये काम बंद हो जाएगा उनके पास तो ओवरऑल ये सारी चीज़ें आपके पास ही आएंगी, ग्राहक आपके पास आएगा, ग्राहक का विजिटिंग आपके पास बढ़ेगी, ट्रांजैक्शन आपके पास बढ़ेंगे, तो आपकी इनकम भी बढ़ेगी। तो इससे कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा ही होगा। थोड़ा सा आपको अपने काम का तरीका बदलना पड़ेगा, कुछ दिन में आपको इसकी आदत भी लग जाएगी, क्योंकि अभी तक पूरा आपकी जो डिपेंडेंसी थी वो आपके कर्मचारी पर थी, आप कर्मचारी को दे दिया करते रहे तो आपका काम आसानी से हो जाता था।
बहुत सारे लोगों का कमेंट आया कि सर क्या यहाँ पर हमको एजेंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाए। एजेंट से मतलब उनका था कि वो अपने कर्मचारी का वहाँ पर ऐड कर दें और कर्मचारी उनके ट्रांजैक्शन कर सके। तो ऐसा कहीं पर भी ऑप्शन नहीं है, ना ये ऑप्शन आने वाला है। हम लोग ने कई kiosk सिस्टम को भी देखा है, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा, उनमें पहले एजेंट का ऑप्शन था, लेकिन उन्होंने इस ऑप्शन को कम से कम सात साल पहले बंद कर दिया था कि वहाँ पर उनको उस समय फ्रॉड रिपोर्ट होने लगे थे। अब तो बहुत ज़्यादा फ्रॉड होते हैं, तो ना ये बैंक अलाउ कर रहा है, ना NPCI करेगा और ना AEPS कंपनियाँ करेंगी। आशा करते हैं जो प्रॉब्लम आपको जा रही थी, क्यों जा रही थी, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो से लग गई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।